Hey what's up guys, welcome back to the channel. मेरा नाम है आकाश, आप देख रहे हैं Akash Singh यूट्यूब चैनल। और आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे एक ecommerce website बनाना बिल्कुल स्क्रैच से। तो उससे पहले हम देखते हैं कि हम जो website बनाने वाले हैं वो किस तरीके की एक website है, किस तरीके से उसका जो लुक है पहले वो देख लेते हैं, उसके बाद हम website बनाना स्टार्ट करेंगे।
सो गाइस, कुछ इस तरीके से हमारी जो website है वो दिखेगी कंप्लीट बनने के बाद। अभी आप जो स्क्रीन पे website देख रहे हैं सेम इसी टाइप की website हम क्रिएट करने वाले हैं आज के इस वीडियो में। कुछ इस तरीके से आपके प्रोडक्ट्स हैं वो शो होंगे। अगर प्रोडक्ट पेज आपको दिखाऊं तो कुछ इस तरीके का प्रोडक्ट पेज हम क्रिएट करने वाले हैं, जहां से आपके जो यूज़र्स हैं प्रोडक्ट को ऐड टू कार्ट करके डायरेक्टली बाई यहाँ पे कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से आपका जो कार्ट व्यू होगा वो होगा। अगर प्रोसीड टू चेकआउट पे हम क्लिक करते हैं तो कुछ इस तरीके से बिलिंग डिटेल्स चेकआउट पेज आपका शो होगा। सो सेम ऐसी ही website हम क्रिएट करने वाले हैं इस वीडियो में। सो, हम चार सिंपल स्टेप में ecommerce website बनाने वाले हैं। जो पहला स्टेप है उसमें हम हमारी जो website है वो Internet के ऊपर लाइव करेंगे, मतलब कि एक live website क्रिएट करेंगे। तो कोई भी लाइव website क्रिएट करने के लिए जो सबसे पहली चीज़ होती है वो होता है हमारा डोमेन नेम सेलेक्ट करना। डोमेन नेम आपकी website का नाम होता है, जैसे कि मेरी website है Akash Singh डॉट सी ओ, तो ये मेरा डोमेन नेम है। मेरी दूसरी website, दूसरा ब्लॉग है जैसे कि लिट ब्लॉगिंग डॉट कॉम, तो वो उस website का डोमेन नेम है। सो उसी के लिए आपको एक डोमेन नेम चूज़ करना है आपके अकॉर्डिंग। सो जब भी आप डोमेन नेम चूज़ कर ले उसके बाद जो सेकंड स्टेप आती है वो आती है डोमेन और होस्टिंग परचेज करने की। डोमेन आपकी website का नाम होता है और होस्टिंग वो प्लेस होता है, वो कंप्यूटर होता है, वो सर्वर होता है, ऑनलाइन सर्वर होता है जहाँ पे आपकी website का जितना भी डेटा होता है वो स्टोर किया जाता है। और बिना डोमेन और होस्टिंग के आप website नहीं क्रिएट कर सकते। सो उसके लिए आपको डोमेन और होस्टिंग ज़रूर चाहिएगी। सो होस्ट ये दोनों चीज़ आपको एक ही website से मिल जाएंगी। उसके लिए आपको सिंपल डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहाँ पे आपको गेट डोमेन एंड होस्टिंग का एक लिंक मिलेगा, उसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे आप इस वाली website green geek dot com पे रीडायरेक्ट हो जाएंगे। इस website पे आपको डॉट कॉम या फिर जो भी आपका डोमेन आप परचेज़ करना चाहते हैं वो वन ईयर होस्टिंग के साथ बिल्कुल फ्री आपको मिलेगा। सो इस website पे आने के बाद आपको सिंपल यहाँ पे गेट स्टार्टेड नाउ पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको तीन डिफरेंट डिफरेंट प्लान्स देखने को मिलेंगे वेब होस्टिंग के लिए। तो आपको जो भी website का प्लान चाहिए वो यहाँ से ले सकते हैं। जैसे कि जो प्रो प्लान है ये रिकमेंडेड है, इसमें आप अनलिमिटेड वेबसाइट्स बना सकते हैं, मतलब कि एक ही होस्टिंग पैनल में आप अपनी मल्टीपल वेबसाइट्स यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। आपको सिर्फ डोमेन परचेज़ करने की ज़रूरत पड़ेगी। अगर फ्यूचर में आप कोई और website क्रिएट करना चाहते हैं उसके लिए आपको अलग से एक और होस्टिंग नहीं परचेज करनी पड़ेगी अगर आप प्रो प्लान अभी लेते हैं ग्रीन गीक डॉट कॉम का। तो सिंपल इस पे गेट स्टार्टेड पे हमें यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे गेट स्टार्टेड पे क्लिक करेंगे हमसे डोमेन नेम पूछा जाएगा। अगर आपके पास ऑलरेडी डोमेन नेम है तो आप वो यहाँ पे डाल दें इस वाले सेक्शन में। उसके बाद आपको नेम सर्वर अपडेट करने पड़ेंगे। और अगर आपके पास डोमेन नहीं है, आप बिल्कुल स्टार्टिंग से website क्रिएट कर रहे हैं, सो आपका जो भी डिज़ायर्ड डोमेन नेम है, जो भी आपने डोमेन नेम चूज़ किया है वो आपको यहाँ पे डालना है। जैसे कि मैं अभी के लिए यहाँ पे Akash Singh ई कॉम डाल रहा हूँ। सो ये वाला जो डोमेन है ये मुझे परचेज़ करना डॉट कॉम डोमेन के साथ। सो सिंपल आपका जो भी डोमेन नेम है वो एंटर करने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपको सिंपल यहाँ पे जो भी इंफॉर्मेशन है, अकाउंट इन्फॉर्मेशन, वो यहाँ पे डालनी होगी और ये होस्टिंग है वो परचेज़ करने के लिए। तो जैसे हम नीचे स्क्रॉल करते हैं यहाँ पे जितनी भी डिटेल आप डालते हैं, उसके बाद यहाँ पे आपको सर्वर लोकेशन का ऑप्शन मिलता है। यहाँ पे तीन डिफरेंट डिफरेंट सर्वर्स आपको ऑफ़र किए जाते हैं ग्रीन गीक डॉट कॉम की तरफ से, यूनाइटेड स्टेट्स का, कनाडा का और यूरोप का। जो भी आप चाहे वो यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं। मेरा डिफ़ॉल्ट में यूरोप चूज़ है तो मैं यही रखने वाला हूँ। और अगर हम यहाँ पे और हमारा जो डोमेन है उसके लिए आईडी प्रोटेक्शन वगैरह परचेज़ करना चाहते हैं आप तो इसको कर रहने दें या फिर इसको अनटिक कर दें अगर आपको नहीं चाहिए तो। बाकी जो डीएनएस लॉकिंग वगैरह है या फिर डीएनएस कंट्रोल है वो आपको यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड की जाती है इसी प्लान के अंदर। उसके बाद आपको यहाँ पे आपके कार्ड से पेमेंट करनी पड़ेगी। आपके पास कोई भी Visa, Master, Discovery, American Express card है, इन चारों में से जो भी कार्ड है उससे आप यहाँ पे डायरेक्ट पे कर सकते हैं। सो, इसकी जो टोटल कॉस्ट है अगर आप देखना चाहें तो यहाँ पे वन ईयर प्लान की fifty nine point four zero U S dollar इसकी प्राइस है। एक प्रीमियम वेब होस्टिंग वो भी साथ में फ्री डोमेन रजिस्ट्रेशन के साथ आपको यहाँ पे सिर्फ 59 यूएस डॉलर में मिल रही है। तो ये काफ़ी अच्छी डील है। तो जैसे आप वेब होस्टिंग परचेज़ कर लेंगे आपको उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप है हमारा वो है WordPress इंस्टॉल करना। WordPress इंस्टॉल करने के लिए आपको आपके सी पैनल में लॉगिन करना पड़ेगा। जैसे आप आपकी जो डोमेन और होस्टिंग की परचेज़ है वो कंप्लीट करेंगे, उसके बाद आपको मेल में सी पैनल लॉगिन करने की डिटेल्स होस्टिंग कंपनी की तरफ से सेंड कर दी जाएंगी। सो उन डिटेल्स के थ्रू आपको सिंपल यहाँ पे सी पैनल में लॉगिन करना है। कुछ इस तरीके का सी पैनल आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। इस सी पैनल से हम हमारी website पे WordPress इंस्टॉल करेंगे। WordPress बेसिकली एक सीएमएस है जो कि हमें हेल्प करता है बिना कोडिंग लैंग्वेज की कोई भी किसी भी टाइप की website क्रिएट करने के लिए। सो, जैसे आप सी पैनल में लॉगिन करते हैं, यहाँ पे सिंपल आपको नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पे आपको एक ऐप इंस्टॉलर का ऑप्शन मिलेगा। इस पर हमें सिंपल क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे आप यहाँ पे देख सकते हैं मैं ऑलरेडी इस होस्टिंग में आ, कुछ डोमेन्स यूज़ करता हूँ तो वो पहले से उसमें WordPress इंस्टॉल्ड है।
और आपको नई website पे WordPress इंस्टॉल करने के लिए सिंपल यहाँ इंस्टॉल बटन पे क्लिक करना है। जैसे आप इंस्टॉल बटन पे क्लिक करेंगे, WordPress का इंस्टॉलेशन पैनल आपको यहाँ पे ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको जो भी डोमेन है जिस पे आप WordPress इंस्टॉल करना चाहते हैं वो यहाँ पे चूज़ करेंगे। सो मैं अभी यहाँ पे इस वाले जो डोमेन पे WordPress इंस्टॉल करके ecommerce website क्रिएट करना चाहता हूँ। तो यहाँ पे आपको डायरेक्टरी में यहाँ पे कुछ भी नहीं रखना है, यहाँ पे सिंपल रिमूव कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको आपकी website का नाम है वो एंटर करना है। जैसे कि मैं यहाँ पे ई कॉम डाल रहा हूँ, माई WordPress ब्लॉग यहाँ पे आपकी टैगलाइन आएगी, आप जो भी डालना चाहे वो डाल सकते हैं। मैं अभी इसको एज it is रखने वाला हूँ। उसके बाद यहाँ पे सबसे मेन और इम्पोर्टेंट जो चीज़ है वो है आपका जो एडमिन अकाउंट का यूज़र नेम और पासवर्ड है वो आपको यहाँ पे सेट करना है। ध्यान रखिए ये यूज़र नेम और पासवर्ड आपको आपके WordPress डैशबोर्ड को एक्सेस करने के लिए चाहिएगा। सो आप जो भी पासवर्ड या फिर यूज़र नेम यहाँ पे ऐड कर रहे हो उसको आपको याद रखना बहुत ज़रूरी है। सो यहाँ पे मैं बेसिक मेरी जो इन्फॉर्मेशन है, मेरे यूज़र नेम और पासवर्ड मैं यहाँ पे सेट कर देता हूँ। और उसके बाद यहाँ पे आपको एक एडमिन ईमेल डालनी है। इस ईमेल के ऊपर ही आपको सारा जो भी नोटिफिकेशन है आपका, अगर कोई ऑर्डर प्लेस होता है, ऑर्डर कैंसिल होता है, या फिर कोई भी जो यूज़र है आपकी website पे कुछ भी कमेंट वगैरह करता है या कुछ रिव्यू करता है, तो वो सारी ईमेल्स आपको यही जो आप ईमेल प्रोवाइड करेंगे उसके ऊपर आएगा। तो उसके लिए मैं सिंपल यहाँ पे मेरी एक ईमेल आईडी लॉगिन एंटर कर देता हूँ, जो कि मैं आपको आगे दिखाऊंगा कि किस तरीके से नोटिफिकेशन हमें देखने को मिलते हैं। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पे आपको ये सारे डिटेल्स फिल करने हैं। जैसे आपकी डिटेल्स फिल हो जाएंगे आपको सिंपल नीचे स्क्रॉल करके इंस्टॉल पे क्लिक कर देना है। जैसे इंस्टॉल पे क्लिक करेंगे कुछ ही सेकंड में आपका जो WordPress है वो सक्सेसफुली यहाँ पे आपकी website पे, आपके डोमेन पे इंस्टॉल हो जाएगा। सो अब हमारा जो WordPress है वो इंस्टॉल हो चुका है और हमारी जो website है वो लाइव हो चुकी है। सो उसके लिए हमें देखने के लिए कि हमारी website लाइव हुई है नहीं हुई है, उसके लिए हमें सिंपल हमारा जो भी यूआरएल, जो भी डोमेन है वो ओपन करना है। सो जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे e com dot Akash Singh dot C O इस डोमेन पे हमने WordPress इंस्टॉल किया था। और अगर आप गूगल पे जाके अभी ये डोमेन सर्च करते हैं तो ये कुछ इस तरीके से आपको दिखाएगा, मतलब कि आपकी जो website है वो लाइव हो चुकी है। सो WordPress इंस्टॉलेशन के बाद स्टेप टू आती है, जहाँ पे हम हमारी website को रियल में हम बिल्ड करना स्टार्ट करेंगे। सो बिल्ड करने के लिए सबसे पहले जो हम चीज़ करेंगे, स्क्रैच से क्रिएट करने के, डिज़ाइन करने की बजाय हम एक डेमो ई कॉम website यहाँ पे इंपोर्ट करेंगे और उसके बाद उसमें एडिट करके हम हमारी website बनाएंगे। ये हम इसलिए करें क्योंकि काफ़ी ज़्यादा टाइम इससे आपका बचेगा। आपको स्क्रैच से अगर आप डिज़ाइन करते हो बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, एक एक चीज़ आपको डिज़ाइन करनी पड़ेगी, ऐड करनी पड़ेगी। उसके बजाय आप एक डेमो ई कॉम website इंपोर्ट करेंगे, उसके बाद उसमें जो भी आपको एडिटिंग करनी है वो एडिटिंग करके आप उसमें अपनी website क्रिएट कर सकते हैं कुछ ही टाइम में। सो उसके लिए सिंपल आपको आपका जो WordPress डैशबोर्ड है उसमें लॉगिन करना पड़ेगा। लॉगिन करने के लिए आपको कुछ नहीं करना, जो भी आपका डोमेन नेम है उसके सामने स्लैश लॉगिन लिखना है या फिर स्लैश डब्ल्यू पी डैश एडमिन, इनमें से जो भी आप लिखना चाहे लिख सकते हैं और एंटर क्लिक करना है। इस पर यहाँ पे आपको वही यूज़र नेम और पासवर्ड डालना है जो WordPress इंस्टॉलेशन के टाइम पे आपने यहाँ पे चूज़ किया था। तो मैं यहाँ से सिंपल जो मैंने पासवर्ड और ईमेल चूज़ किया था वो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ और लॉगिन पे क्लिक करता हूँ। जैसे मैं लॉगिन पे क्लिक करता हूँ, यही डैशबोर्ड है जहाँ से आप अपनी जो website है वो मैनेज करेंगे। आपको जो भी प्रोडक्ट वगैरह ऐड करने हो या कुछ भी चेंजमेंट अपनी website में करने हो, ऑर्डर्स को शिप वगैरह करना हो, वो सारी चीज़ें आपको इसी डैशबोर्ड से करनी है। जिसको लॉगिन करने के लिए आपको सिंपल आपका जो डोमेन है उसके साथ स्लैश लॉगिन या फिर slash W P dash admin enter करना है और आप लॉगिन पेज पे आ जाएंगे। सो जैसे आप WordPress पे लॉगिन करते हैं उसके बाद हमारे जो नेक्स्ट स्टेप है उसमें हम करेंगे एस्ट्रा करके एक WordPress Theme आती है उसको इंस्टॉल करेंगे। तो उसके लिए आपको सिंपल अपने डैशबोर्ड पे आना है, अपीयरेंस सेक्शन में जाके आपको थीम्स पे क्लिक करना है। जैसे आप थीम्स पे क्लिक करेंगे यहाँ पे कुछ डिफ़ॉल्ट थीम्स आपको दिखाएगा। WordPress इंस्टॉलेशन के टाइम पे कुछ डिफ़ॉल्ट थीम यहाँ पे प्री इंस्टॉल देते हैं। सो हमें इनमें से कोई भी थीम यूज़ नहीं करनी, हमें एक्स्ट्रा थीम यूज़ करनी है। उसके लिए सिंपल आपको ऐड न्यू वाले बटन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको सर्च करना है एस्ट्रा। सो जैसे आप एस्ट्रा सर्च करेंगे आपको ये जो थीम है फर्स्ट नंबर पे ही आ जाएगी, इसे इंस्टॉल कर लेना। सो जैसे आपकी website पे जो थीम है वो इंस्टॉल हो जाती है, हमें एक्टिवेट के बटन पे यहाँ पे क्लिक करना है और आपकी जो website पे थीम है वो सक्सेसफुली एक्टिवेट हो चुकी है। इसके बाद हमें डेमो इंपोर्ट करने के लिए सिंपल यहाँ अपीयरेंस सेक्शन पे ही आपको एक नया ऑप्शन देखने को मिलेगा, एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा ऑप्शंस। इस पे हमें यहाँ पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद आपको साइड बार में एक ऑप्शन मिलेगा इंस्टॉल इंपोर्टर प्लगइन। यही प्लगइन हमें हेल्प करेगा डेमो website इंपोर्ट करने के लिए। तो सिंपल इस पर क्लिक करके हम कुछ सेकंड वेट करेंगे कि ये हमारा जो प्लगइन है वो इंस्टॉल होके एक्टिवेट हो चुका है। इसके बाद आपको यहाँ पे पेज बिल्डर सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पे हम चूज़ करेंगे एलिमेंटर, क्योंकि एलिमेंटर आपको ड्रैग एंड ड्रॉप करके आपकी website डिज़ाइन करने का फीचर देता है, जो कि काफ़ी ईजी है। आप सिंपल कुछ भी एलिमेंट जो ड्रैग एंड ड्रॉप करके आप एक बहुत ही अच्छी website क्रिएट कर सकते हैं। तो सिंपल आपको यहाँ पे एलिमेंटर सेलेक्ट करना है। जैसे एलिमेंटर सेलेक्ट करेंगे आपको काफ़ी सारी डेमो वेबसाइट्स यहाँ पे शो हो जाएंगी। तो हमें यहाँ पे ecommerce website चाहिए, तो हम यहाँ पे E-Commerce सर्च करेंगे और यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी सारी डेमो वेबसाइट्स आपके पास हैं। तो आपको जो भी यहाँ पे चाहिए वो यहाँ से सेलेक्ट करके इंपोर्ट कर सकते हैं। तो हमने स्टार्टिंग में ये वाली कुछ थीम इस तरीके से हमने देखी थी, तो हमें यही वाली जो थीम है वही इंपोर्ट करनी है। तो उसके लिए आपको सिंपल इंपोर्ट कंप्लीट साइट पे यहाँ पे क्लिक करना है और उसके बाद ये कुछ प्लगइन्स वगैरह और कुछ डेमो वगैरह इंपोर्ट करने के लिए प्लगइन इंस्टॉल होंगे, जो भी आपकी एक ecommerce websites के लिए आपको ज़रूरी है। तो यहाँ पे इंपोर्ट बटन पे क्लिक करना है। देन अगर आपको कुछ अपडेट्स वगैरह थीम से रिलेटेड नई टेम्पलेट अपडेट जो भी चाहिए तो यहाँ पे आप डिटेल्स फिल कर सकते हैं। अदरवाइज़ यहाँ पे स्किप पे क्लिक कर दें और कुछ देर आपको वेट करना पड़ेगा जब तक आपके सारे जो प्लगइन्स हैं जो इस थीम में या फिर अपनी एक ecommerce website में आपको चाहिए वो ऑटोमेटिक यहाँ पे इंस्टॉल होंगे और आपका जो डेटा है वो कम्प्लीटली यहाँ पे इंपोर्ट हो जाएगा। आप देख सकते हैं हमारी जो साइट है वो सक्सेसफुली इंपोर्ट हो चुकी है। तो अगर अभी हम हमारी website का यहाँ पे लुक देखना चाहिए तो जो बिल्कुल ब्लैंक हमारी website थी अभी वो कुछ इस तरीके से यहाँ पे दिख रही है। सो आप देख सकते हैं जैसी website मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाई थी कुछ वैसी ही website अब ये बन चुकी है। सो डेमो साइट इंपोर्ट करने के बाद अब बारी आती है कि हमें यहाँ पे हमारे प्रोडक्ट्स वगैरह सेल करने हैं तो वो हम कैसे करेंगे। सो, अभी जो नेक्स्ट स्टेप है वो है हमारा खुद का जो ecommerce website पे स्टोर है उसको सेटअप करना। उसके लिए सबसे पहले हमें हमारे जो प्रोडक्ट्स हैं जो भी हम इस website पे सेल करने वाले हैं वो यहाँ पे हमें ऐड करने होंगे। तो उसके लिए सबसे पहले आपको आपके डैशबोर्ड पे वापस आ जाना है। जैसे आप WordPress डैशबोर्ड पे आएंगे यहाँ पे थोड़ा सा स्क्रॉल करने के बाद आपको साइड बार में ऑप्शन मिल जाएगा प्रोडक्ट्स का। सो, अगर आप प्रोडक्ट्स वाले ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक करते हैं, ऑल प्रोडक्ट्स में जाते हैं, तो आपने जो डेमो इंपोर्ट किया था कुछ उसके साथ कुछ पंद्रह यहाँ पे प्रोडक्ट्स हैं वो डेमो इंपोर्ट हुए हैं आपको शो ऑफ करने के लिए कि दिखाने के लिए किस तरीके से यहाँ पे प्रोडक्ट्स शो हो रहे हैं। सो, आपका खुद का प्रोडक्ट ऐड करने के लिए सबसे पहले आप इन सारे प्रोडक्ट्स को डिलीट कर दें। डिलीट करने के लिए सिंपल यहाँ पे सेलेक्ट ऑल करके यहाँ पे मूव टू ट्रैश करके आपको अप्लाई करना है। सो, मैं अभी इनको एज it is रहने दे रहा हूँ क्योंकि मुझे आपको डेमो दिखाना है। सो, आप जब भी आपके प्रोडक्ट्स ऐड करें इन सभी को आपको डिलीट कर देना है। तो आपका प्रोडक्ट ऐड करने के लिए आपको सिंपल यहाँ पे ऐड न्यू पे क्लिक करना है। ऐड न्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको आपके प्रोडक्ट का नाम डालना है। जैसे कि मुझे कोई टी शर्ट अगर सेल करनी है तो मैं यहाँ पे सिंपल टी शर्ट यहाँ पे डालूंगा। टी शर्ट डालने के बाद आप देख सकते हैं नाम यहाँ पे कुछ इस तरीके से हो गया। यहाँ पे आपका जो प्रोडक्ट है उसका लॉन्ग डिस्क्रिप्शन आप डाल सकते हैं। यहाँ से आप उसकी कैटेगरी सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर कैटेगरी नहीं है अवेलेबल तो ऐड न्यू कैटेगरी पर क्लिक करके आप नई कैटेगरी यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको उसकी जो भी प्राइसिंग है वो प्राइसिंग आपको यहाँ पे डालनी है। अगर आप फिजिकल प्रोडक्ट नहीं है, आपका वर्चुअल प्रोडक्ट है, डाउनलोडेबल प्रोडक्ट है, तो वो चीज़ें आप यहाँ से टिक कर सकते हैं कि अगर वर्चुअल है, डाउनलोडेबल है, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी। उसके बाद आपको यहाँ पे आपकी जो भी प्रोडक्ट प्राइस है वो यहाँ पे डालनी है। प्रोडक्ट प्राइस डालने के बाद यहाँ पे ऑप्शन आता है एक शॉर्ट डिस्क्रिप्शन का। तो अगर शॉर्ट डिस्क्रिप्शन आप जो भी डालना चाहे आपको प्रोडक्ट का वो यहाँ पे डाल सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे राइट साइड में आपको आपके प्रोडक्ट की इमेज सेलेक्ट करने का ऑप्शन का आता है। यहाँ से आप अपने जो प्रोडक्ट की इमेज है वो यहाँ से चूज़ कर सकते हैं। जो भी आपका प्रोडक्ट है वो यहाँ से चूज़ करके सेल आउट कर सकते हैं।
उसके बाद जैसे आप इमेज वगैरह ऐड कर दे, आपको सिंपल पब्लिश पे क्लिक करना है और आपका जो प्रोडक्ट है वो आपकी website पे शो होना स्टार्ट हो जाएगा। सो अभी हमने प्रोडक्ट ऐड नहीं किया, जो डेमो प्रोडक्ट है वही हम यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं। सो जैसे ही आपका डेमो प्रोडक्ट वगैरह ऐड हो जाएंगे, उसके बाद हमारी नेक्स्ट स्टेप है वो है करेंसी चेंज करना। सो अगर अभी आप डिफ़ॉल्ट में यहाँ पे देखेंगे तो जितने भी प्रोडक्ट्स यहाँ पे डेमो में इंपोर्ट हुए हैं सबकी जो करेंसी है वो फ़िलहाल यूरो है। सो अगर आप यूरो रखना चाहे तो वो ओके है, आप सिंपल अपने प्रोडक्ट ऐड करके प्राइस वहाँ पे सेट कर दे। अदरवाइज़ अगर आपको यहाँ पे कोई और करेंसी यूज़ करनी है कि आपकी कंट्री कोई और है, वहाँ पे आपको यूएस डॉलर चूज़ करना है या फिर इंडियन रुपीज़ करना है या कोई और करेंसी यहाँ पे यूज़ करनी है, तो उसके लिए आपको सिंपल अपने डैशबोर्ड पे वापस जाना है और woocommerce सेक्शन में जाके सेटिंग्स पे क्लिक करना है। जैसे आप सेटिंग्स पे क्लिक करेंगे और थोड़ा नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पे आपको करेंसी का ऑप्शन मिल जाएगा। सो अभी यहाँ पे पाउंड ऑलरेडी सिलेक्टेड है, सॉरी यूरो नहीं है, पाउंड सिलेक्टेड है। सो आप जो भी यहाँ पे करेंसी चूज़ करना चाहे वो यहाँ पे आपको सिंपल सर्च करनी है। जैसे मुझे यहाँ पे यूनाइटेड स्टेट्स अगर मेरे को सर डॉलर यूज़ करना है तो सर्च करके मैं सिंपल इसे सेलेक्ट करूँगा एंड सेव चेंजेस पे क्लिक कर दूँगा। जैसे आप सेव चेंजेस पे क्लिक करते हैं और अगर आप अपने प्रोडक्ट पेज को रिफ्रेश करेंगे तो पाउंड से डायरेक्ट यहाँ पे डॉलर में चेंज हो चुका है। सो इस तरीके से आप कोई भी करेंसी, आपकी डिज़ायर्ड करेंसी यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। करेंसी चेंज करने के बाद हमारा जो नेक्स्ट स्टेप आता है वो है पेमेंट गेटवे ऐड करना। सो अगर अभी मैं आपको website पे दिखाऊं, जैसे कि ये हमारा प्रोडक्ट है और कोई यूज़र इसे परचेज़ करना चाहता है, तो वो सिंपल यहाँ ऐड टू कार्ट पे क्लिक करके इसे कार्ट पे ऐड कर लेगा। Then जब भी वो प्रोसीड टू चेकआउट पे क्लिक करेगा, सो यहाँ पे एक मैसेज आएगा कि यहाँ पे कोई भी पेमेंट मेथड अभी अवेलेबल नहीं है। सो उसके लिए आपको पेमेंट अगर ऑनलाइन एक्सेप्ट करनी है तो उसके लिए आपको पेमेंट गेटवे की ज़रूरत पड़ेगी और वो सेटअप करना पड़ेगा। सो इस वीडियो में हम जो पेमेंट गेटवे सेटअप करने वाले हैं वो है स्ट्राइप। स्ट्राइप डॉट कॉम एक काफ़ी अच्छा पेमेंट गेटवे है जिससे आप नेशनल और इंटरनेशनल पेमेंट्स एक्सेप्ट कर सकते हैं कार्ड के थ्रू। सो उसके लिए आपको सिंपल लिंक मिल जाएगा नीचे डिस्क्रिप्शन में स्ट्राइप डॉट कॉम का, या फिर आप गूगल से भी स्ट्राइप डॉट कॉम पे जा सकते हैं। सो इस तरीके की कुछ website है। स्ट्राइप डॉट कॉम पे जाके आपको अपना एक न्यू अकाउंट क्रिएट करना है पेमेंट एक्सेप्ट करने के लिए। सो सिंपल आपको यहाँ पे साइन इन पे क्लिक करना है। साइन इन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको देखेगा कि आपका जो अकाउंट है वो आप लॉगिन कर सकते हैं। अगर आपका अकाउंट नहीं है तो आपको सिंपल साइन अप पे यहाँ पे नीचे ऑप्शन मिल जाएगा नया अकाउंट क्रिएट करने के लिए। तो नया अकाउंट क्रिएट करने के लिए यहाँ पे आपको अपनी ईमेल आईडी, आपका जो पूरा नाम है वो, then आपका पासवर्ड यहाँ पे डालना है और आपको सिंपल क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करना है। मेरा ऑलरेडी यहाँ पे स्ट्राइप पे एक अकाउंट क्रिएट किया, किया हुआ है, तो, तो मैं मेरा जो एग्जिस्टिंग लॉगिन अकाउंट है वो यहाँ पे लॉगिन करूँगा।
जो मैं ऑलरेडी एक अकाउंट यहाँ पे यूज़ करता हूँ स्ट्राइप का। तो जैसे आपका अकाउंट यहाँ पे सिंपल ईमेल आईडी, नाम और पासवर्ड डाल के क्रिएट हो जाएगा। उसके बाद आपको सिंपल यहाँ पे लॉगिन करना है। तो जैसे कि मैं मेरे स्ट्राइप अकाउंट पे अगर लॉगिन करता हूँ तो, तो कुछ इस तरीके का आपको इंटरफेस यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। और अब हमें इस अकाउंट को हमारी जो ecommerce website है उसके साथ कनेक्ट करना है। तो उसके लिए आपको सिंपल वापस अपने डैशबोर्ड पे आ जाना है। डैशबोर्ड पे आने के बाद आपको प्लगइन सेक्शन में यहाँ पे जाना है और ऐड न्यू पे क्लिक करना है। जैसे आप ऐड न्यू पे क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे सर्च करना है स्ट्राइप। तो जैसे आप स्ट्राइप सेलेक्ट करेंगे आपको यहाँ पे स्ट्राइप का जो ऑफिशियल प्लगइन है woocommerce की तरफ से ये आपको देखने को मिल जाएगा। आपको सिंपल इसे इंस्टॉल करके एक्टिवेट करना है आपकी website के ऊपर। तो जो इंस्टॉल हो चुका है और सिंपल एक्टिवेट बटन पे हमें क्लिक कर देना है। तो जैसे आपका प्लगइन एक्टिवेट हो जाता है आपको आपके woocommerce ऑप्शन पे जाके सेटिंग्स पे फिर से क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे पेमेंट्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा। पेमेंट्स ऑप्शन में जाएंगे तो आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे जिसके थ्रू आप पेमेंट है वो एक्सेप्ट कर सकते हैं। अगर आप कैश ऑन डिलीवरी अपने यूज़र्स को प्रोवाइड करना चाहते हैं तो सिंपल इसको यहाँ पे टिक मार्क कर दे और कैश ऑन डिलीवरी का ऑप्शन आपकी website पे एनेबल हो जाएगा। जैसे कि हमने कैश ऑन डिलीवरी वहाँ पे एनेबल किया और अगर हम यहाँ पे अभी रिफ्रेश करते हैं तो pay with cash upon delivery का ऑप्शन यहाँ पे आ चुका है। सो अब बात आती है अगर हमें ऑनलाइन पेमेंट एक्सेप्ट करनी है तो उसके लिए हमें क्या करना है। तो सिंपल हमने स्ट्राइप का जो प्लगइन यहाँ पे एक्टिवेट किया है उसको हमें यहाँ पे सेटअप करना होगा पहले। तो उसके लिए आपको स्ट्राइप वाले ऑप्शन के सामने जो सेटअप है उस पर हमें सिंपल क्लिक करना है। तो जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे आपको ऑप्शन मिलेंगे कि आपको यहाँ पे क्या-क्या चीज़ें एंटर करनी है। तो उसके लिए हमें कुछ पब्लिश ये टेस्ट मोड को हमें सबसे पहले डिसेबल कर देना है। डिसेबल क्योंकि अगर हमें लाइव पेमेंट एक्सेप्ट करनी है तो हम टेस्ट मोड पे वो नहीं कर सकते, उसके लिए हमें लाइव अकाउंट चाहिए। सो इस वाले पार्ट को आप अनटिक कर दें। उसके बाद आपको यहाँ पे पब्लिश की चाहिए और लाइव सीक्रेट की चाहिए। उसके लिए आपको आपके स्ट्राइप अकाउंट में आ जाना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से आपको जो आपकी एपीआई कीज़ हैं वो यहाँ पे देखने को मिलेगी। तो सिंपल इस पर क्लिक करके आपको यहाँ पे कॉपी कर लेना है। जैसे आप कॉपी कर लेंगे उसके बाद आपको ये इस वाले सेक्शन में पेस्ट कर देनी है। देन हमें सीक्रेट की चाहिए, हमारे जो सीक्रेट की है वो अवेलेबल है यहाँ पे, तो हम यहाँ पे इस की को कॉपी कर लेंगे। तो जैसे आप यहाँ पे कॉपी करेंगे देन इसको आपको यहाँ पे पेस्ट कर देना है, एपीआई की यहाँ पे डाल देंगे। उसके बाद आपको एनेबल स्ट्राइप पे क्लिक करना है, देन सेव चेंजेस पे क्लिक कर देना है। जैसे आप सेव चेंजेस पे क्लिक करेंगे आपके website पे स्ट्राइप पेमेंट गेटवे है वो एक्टिवेट यहाँ पे हो जाएगा। सो अगर अभी हम चेकआउट पेज को यहाँ पे रिफ्रेश करते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे क्रेडिट कार्ड का ऑप्शन आ चुका है और यहाँ से आप कोई भी वीज़ा, मास्टर या अमेरिकन एक्सप्रेस कार्ड से पेमेंट डायरेक्टली एक्सेप्ट कर सकते हैं। सो पेमेंट गेटवे सेटअप करने के बाद जो हमारी नेक्स्ट स्टेप आती है वो आती है हमारी website का जो लुक है वो कम्प्लीटली चेंज कैसे कर सकते हैं। सो, अगर अभी आप देखेंगे तो कुछ इस तरीके से हमारी website है, बट हमारी website का जो नाम हमने चूज़ किया था वो ई कॉम है और यहाँ पे लोगो का जो हमने डेमो इंपोर्ट किया था वो था। तो इसको कैसे चेंज करेंगे? सो लो सबसे पहले हम यहाँ पे चेंज करेंगे हमारा लोगो website का। उसके लिए आपको सिंपल कस्टमाइज़ के ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक करना है। कस्टमाइज़ ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको लोगो के साइड में एक ये पेन का निशान मिलेगा, इस पर हमें क्लिक करना है और जैसे इस पर हम क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं यहाँ पे चेंज लोगो का ऑप्शन हमें देखने को मिल चुका है। तो चेंज लोगो पे हमें क्लिक करना है और आपका जो भी लोगो है, आपने जो भी लोगो क्रिएट किया है वो यहाँ पे सेलेक्ट करके आपको अपलोड कर देना है और then इसको सिंपल सेलेक्ट करना है। अगर कोई क्रॉप व्रॉप करना है थोड़ा बहुत तो वो आप यहाँ से कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप स्किप क्रॉपिंग कर देंगे तो यहाँ पे आपका जो नया लोगो है वो आ जाएगा। तो ये हो गया हमारा जो लोगो है वो कैसे एडिट करते हैं। इस तरीके से आप लोगो एडिट कर सकते हैं। अगर आपके पास लोगो नहीं है तो आप यहाँ से लोगो रिमूव करके आप डायरेक्टली जो साइट टाइटल है वो भी यहाँ से क्लिक करके डिस्प्ले कर सकते हैं। बट अभी हम साइट टाइटल डिस्प्ले नहीं कर रहे। आ, मैं रिकमेंड करूँगा आप एक लोगो क्रिएट करें क्योंकि लोगो दिखने में अच्छे भी होते हैं। उसके बाद बात आती है कि जो मेन मेन्यू है, जैसे कि ये मेन्यू हमें अगर ये मेन्यू चेंज करनी है तो उसके लिए हमें क्या करना है। तो उसके लिए आपको सिंपल कस्टमाइज़ वाले ऑप्शन में ही यहाँ पे नीचे मेन्यूज़ का ऑप्शन मिलेगा और यहाँ पे मेन मेन्यू का। तो मेन मेन्यू में ये सारे पार्ट आपको देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि ये अकाउंट वाला पार्ट है, कॉन्टैक्ट का पार्ट है। जैसे कि हमें कोई भी यहाँ से एक पेज है वो नहीं चाहिए, जैसे कि मुझे अबाउट का पेज मेरे मेन मेन्यू में नहीं चाहिए तो सिंपल आपको यहाँ अबाउट पे क्लिक करना है और इसे रिमूव कर देना है। और अगर आपको कोई पार्ट ऊपर या नीचे करना है, मतलब हमें कॉन्टैक्ट का पार्ट है वो पहले चाहिए, तो हम इसे सिंपल ड्रैग एंड ड्रॉप करके ऊपर ले जा सकते हैं या फिर और नीचे ले जा सकते हैं। जैसे भी आप ले जाएंगे वो यहाँ से चेंज होता जाएगा। तो जैसे आप चेंज करना चाहे वो सिंपल यहाँ से चेंज करके पब्लिश पे क्लिक कर दे। तो जैसे आप पब्लिश पे क्लिक करेंगे और इसको हम अभी क्लोज़ करते हैं एडिटिंग पार्ट को, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा जो लोगो वगैरह है, पेज हमने डिलीट किया था, वो सारी चीज़ें चेंज हो चुकी है। अब जो सेकंड स्टेप है वो है जो पेज डिज़ाइन है वो हम कैसे चेंज करेंगे। सो जैसे अभी आप होम पेज पे देख सकते हैं कुछ इस तरीके के प्रिंट what you want वगैरह, ये टेक्स्ट लिखे हुए हैं, इमेजेस हैं, इनको कैसे हम चेंज करेंगे या फिर एडिट करेंगे टेक्स्ट वगैरह अगर एडिट करना है तो उसके लिए आपको सिंपल जो भी पेज आपको एडिट करना है, जिसका डिज़ाइन चेंज करना है, वो पेज आपकी website का ओपन करना है एंड एडिट विद एलिमेंटर पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपका जो एलिमेंटर का पेज एडिटर है वो ओपन हो जाएगा और यहाँ से आप सिंपल ड्रैग एंड ड्रॉप करके जितनी भी चीज़ें हैं पेज के ऊपर वो सारी चेंज कर सकते हैं। तो जैसे फॉर एग्जांपल हमें जो ये टेक्स्ट है ये चेंज करना है, अभी यहाँ पे लिखा हुआ है we print what you want, so हमें सिंपल यहाँ पे जैसे चेंज करते हैं We do what you love. So जैसे हमें ये टेक्स्ट यहाँ पे ऐड करना है तो इसी तरीके से आपको जो भी चीज़ एडिट करनी है उस पर सिंपल क्लिक करना है और यहाँ से आप इसको सिंपल एडिट कर सकते हैं। जैसे कि ये बटन है गेट स्टार्टेड यहाँ पे लिखा हुआ, हमें इसको चेंज करना है तो सिंपल आपको बटन पे क्लिक करना है और यहाँ पे टेक्स्ट को चेंज करके चेंज कर सकते हैं हम यहाँ से सिंपल एंटर करके। तो इस तरीके से आप सारी चीज़ें चेंज कर सकते हैं। ये अगर आपको ये इमेज चेंज करनी है तो इमेज पे आपको क्लिक करना है, देन यहाँ पे चूज़ इमेज का ऑप्शन आ जाएगा और आप कोई भी अपनी डिज़ायर्ड इमेज है वो अपलोड कर सकते हैं, या फिर इनमें से कोई जैसे हमें ये चाहिए तो हम इसको ऐसे चूज़ करके इसको यहाँ पे लगा देंगे। देन आपको अपडेट पे क्लिक करना है। जैसे आप अपडेट पे क्लिक करते हैं और आपकी जो website है उसको ओपन करके देखते हैं, तो अभी आप देख सकते हैं हमारी जो इमेज थी वो सक्सेसफुली चेंज हो चुकी है। आपकी जो भी ये टेक्स्ट था वो आप चेंज कर चुके हैं। सो ये सिंपल tutorial था आप कैसे अपनी एक ecommerce website स्टार्ट कर सकते हैं। कुछ ही क्लिक्स में ड्रैग एंड ड्रॉप करके एक अच्छी से अच्छी website है वो डिज़ाइन कर सकते हैं। सो जैसी website मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाई थी कुछ वैसी ही website हम यहाँ पे कुछ तीस से पच्चीस पच्चीस से तीस मिनट में यहाँ पे क्रिएट कर चुके हैं। सो अगर आपको भी आपकी website अभी स्टार्ट करनी है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ पे जाके आप क्लिक करें, आपके डोमेन और होस्टिंग अभी परचेज़ करें और आपका डिज़ाइनिंग है वो स्टार्ट करें। आपकी जो ecommerce website है वो आज से ही स्टार्ट कर सकते हैं। So thank you for watching this video. अगर आपको वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपके कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट सेक्शन में आप वहाँ पर लिख के मैं आपके सारे आंसर्स कर दूँगा।